मुझे उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। विश्व भर में बहुत सारी प्रवृत्तियों के लोग रहते हैं। इनमें से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कभी भी अपने हित के बारे न सोचकर सदैव भलाई के कार्य करते हैं। ऐसे लोगों को परोपकारी इंसान कहा जाता है। परोपकार शब्द पर प्लस उपकार दो शब्दों के मेल से बना है। परोपकार का अर्थ होता है दूसरों का अच्छा करना, निस्वार्थ भाव से दूसरों की सहायता करना। जैसे कि अपनी शरण में आए मित्र, शत्रु, कीट, पतंग, विदेशी विदेशी, बालक, वृद्ध सभी के दुखों का निवारण। परोपकार की भावना तथा प्रेरणा मनुष्य को प्रकृति से मिलती है। सूर्य, चाँद अपनी किरणों से संसार को प्रकाश देते हैं। बादल जल बरसाते हैं। नदियाँ निरंतर बहती हुई आसपास की भूमि को सींचती है। वृक्ष हमें फल देते रहते। क्या प्रकृति के ये तत्व हमसे किसी प्रत्युपकार की आशा रखते हैं या बदले में कुछ मांगते हैं? नहीं। तो बस यही है परोपकार की मूल भावना। परोपकार की भावना मानव को फरिश्ता बना देती है। अभी मैं आपको परोपकार की एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। परोपकार एक आम के पेड़ पर दो घोंसले थे, एक तोते का और दूसरा चिड़िया का। दोनों घोंसले में उनके छोटे छोटे बच्चे थे जो उड़ नहीं सकते थे। पेड़ के ऊपर के भाग में चिड़िया अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। चिड़िया उड़ नहीं सकती थी क्योंकि वह किसी शिकारी की जाल में घायल हो गई थी। तोता अपने तीन बच्चों के साथ रहता था। उसका घोंसला चिड़िया के घोंसले से नीचे था। तोते जब भी अपने बच्चों के लिए बाहर से दाना लेकर आते तो चिड़िया और उनके बच्चों को भी दाना देते थे। ऐसा करते करते दिन बीतने लगे और बच्चे बड़े होने लगे। एक दिन तोता दाना लेने गया तो एक बिल्ली आई और पेड़ पर चढ़ने लगी। ये सब चिड़िया देख रही थी। जैसे ही बिल्ली तोते के घोंसले के तरफ बढ़ी चिड़िया ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। उसकी चहचहाने की आवाज़ सुनकर आसपास के पक्षी आ गए। आकर वो सभी ज़ोर ज़ोर से ची ची करने लगे। इसे देखकर बिल्ली डर गई और वहाँ से भाग गई। चिड़िया की समझदारी से टोटे की जान बच गई। इस कहानी से हमको सीख मिलती है, आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए और एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। टोटे ने चिड़िया की सहायता की और चिड़िया ने टोटो की बच्चों की रक्षा की। इस प्रकार दोनों को ही फायदा पहुंचा। इसीलिए हमें कभी भी किसी की मदद से पीछे नहीं हटना चाहिए। तो हम लेसन नंबर टू परोपकार की शुरुआत करते हैं। वर्षा के दिन थे। निशांत स्कूल से घर आ रहा था। रास्ते में उसने एक कुत्ते का पिल्ला देखा। कुत्ते का पिल्ला का मतलब होता है कुत्ते का छोटा बच्चा, पप्पी। वह वर्षा में भीग रहा था। उसकी टांग में चोट लगी थी। वह दर्द से कू कू कर रहा था। निशान को पिल्ले पर दया आ गई। वह उसे उठाकर अपने घर ले आया। उसके घाव को, घाव यानी कि चोट, साफ कर पत्ती बांधी। पत्ती बांधी अर्थात मलम पत्ती की। कुछ ही दिनों में पिल्ला ठीक हो गया। निशांत रोज उसे दूध रोटी खिलाता और खूब प्यार करता। निशांत ने उसका नाम रॉकी रखा। रॉकी निशांत से हिल मिल गया। हिल मिल गया का मतलब होता है दोस्त बन गया। निशांत जब भी रॉकी को आवाज़ देता, वह दौड़कर आ जाता। एक दिन निशांत अपने केले नारियल के बगीचे में गया। वह घूमते घूमते थक गया। वह सुस्ताने के लिए, सुस्ताने का मतलब आराम होता है, छांव में बैठ गया। उसे नींद आ गई। बारिश के दिन थे। निशांत पाठशाला से घर आ रहा था। तब उसे रास्ते में एक कुत्ते का बच्चा दिखता है और वह पिल्ला बारिश में भीग रहा था। उसकी पैर में चोट लगी थी। वह दर्द से रो रहा था। निशांत को पिल्ले को देखकर दया आ गई।
वह उस पिल्ले को उठाकर अपने साथ घर ले आया। घर आने के बाद निशांत ने पिल्ले के पैर में जो घाव था उसे साफ कर मलहम पट्टी की। थोड़े ही दिनों में पिल्ला ठीक हो गया। निशांत रोज उसे दूध रोटी खिलाता और बहुत प्रेम करता। निशांत ने पिल्ले का नाम रॉकी रख दिया। रॉकी और निशांत दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए। निशांत जब भी रॉकी को बुलाता, वह दौड़कर निशांत के पास आ जाता था। एक दिन निशांत अपने केले नारियल के बगीचे में गया और निशांत घूमते घूमते थक गया। वह आराम फरमाने के लिए छांव में बैठ गया और निशांत आराम करते करते वहीं सो गया। इतने में एक सांप बिल बिल यानी कि सांप का रहने का घर, बिल में से निकलकर निशांत की ओर आया। रॉकी ने कूदकर सांप का सिर दांतों से पकड़ लिया। सांप ने भी अपने शरीर से कुत्ते के शरीर को जकड़ लिया। जकड़ लिया अर्थात कसकर पकड़ लिया। दोनों की लड़ाई काफ़ी देर तक चलती रही। सांप को मारकर ही रॉकी ने दम लिया। दम लिया मतलब आराम लिया। इतने में एक सांप बिल में से निकलकर निशांत की ओर आया। रॉकी ने सांप को आते हुए देखा तो रॉकी ने कूदकर सांप का सिर दांतों से पकड़ लिया। सांप ने भी अपने शरीर से कुत्ते के शरीर को कसकर पकड़ लिया। दोनों के बीच लड़ाई काफ़ी देर तक चलती रही। सांप को मारकर ही रॉकी ने आराम लिया। जब निशांत उठा तो उसने समझ लिया कि रॉकी ने अपनी जान पर खेलकर, जान पर खेलकर का मतलब होता है मुसीबत मोल लेना, उसकी जान बचाई। जान बचाई का मतलब होता है प्राण बचाना। उसने रॉकी को खूब प्यार किया। एक दिन निशांत ने रॉकी के प्राण बचाए थे। आज रॉकी ने निशांत के प्राण बचाए। परोपकार कभी व्यर्थ नहीं जाता। परोपकार मतलब दूसरों की मदद करना।
जब निशांत नींद से जगा तो उसने समझ लिया कि रॉकी ने अपनी जान पर खेलकर निशांत की जान बचाई है। निशांत ने रॉकी से बहुत प्यार किया। एक दिन निशांत ने रॉकी की जान बचाई थी, आज रॉकी ने निशांत की जान बचाई। परोपकार कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। अब मैं आपको पाठ का सारांश बताती हूँ। एक दिन बारिश के मौसम के समय निशांत अपने स्कूल से आ रहा था, तभी उसने एक पिल्ले को बरसात में भीगते हुए देखा। वो पिल्ला रो रहा था क्योंकि उसे पैर में चोट लगी थी। निशांत उसे अपने घर ले गया, उसे नहलाया, धुलाया और उसकी चोट पर मलहम पट्टी की। ये सब करने से वो जल्दी ठीक हो गया। उसने पिल्ले का नाम रॉकी रख दिया। एक दिन निशांत रॉकी को केले के बगीचे में ले गया। वहाँ पे एक सांप निशांत की तरफ आ रहा था। तभी रॉकी ने उस सांप को पकड़कर मार डाला। निशांत सो गया था। फिर जब वो उठा तो देखा कि सांप मरा पड़ा था। उस समय उसने रॉकी को अपने गले लगा लिया अपनी जान बचाने के लिए। तो हमें इस बात से यही सीख मिलती है कि आप सब दूसरों की मदद करते हैं तो दूसरे भी आपकी मदद करेंगे। तो हमें सबकी मदद करनी चाहिए। Thank you.